Hello friends, today we will see chapter number 1 of class 6, that is sources of food. आज हम लोग class 6 के chapter number 1 sources of food अर्थात भोजन के स्रोत के बारे में पढ़ेंगे। भोजन के स्रोत कहने का तात्पर्य यह है कि भोजन अर्थात फूड हम लोगों को कहाँ से प्राप्त होता है, कहाँ से मिलता है। इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम लोगों को भोजन के बारे में जानकारी रखना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आखिरकार फूड होता क्या है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं, फूड हम लोग के लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी होता है। It gives energy for movement and warmth. ये हम लोगों के शरीर के मूवमेंट अर्थात चलने फिरने के लिए क्या देता है, एनर्जी देता है और हमारे शरीर में उत्साह को बरकरार रखने के लिए एनर्जी देता है, ऊर्जा देता है। And it help our body grow and keep healthy. यह हम लोग का जो बॉडी होता है, जो शरीर होता है, उसको बढ़ने में तथा स्वस्थ रखने में काफ़ी मददगार होता है। सिंपल लैंग्वेज में कहें तो हर एक वो चीज़ जिसको मनुष्य खाता है उसको हम लोग फूड कहते हैं। But it makes more sense to talk of it as being only those plant and animal products people enjoy eating. लेकिन फूड का जो सेंस है वो और भी ज़्यादा तब आता है जब हम लोग क्या कहते हैं कि हर एक वो चीज़ जो कि हम लोग को प्लांट और एनिमल से प्राप्त होता है और हम लोग को खाने में आनंद आता है, उसी को हम लोग फूड कहते हैं। We need good food because it, हम लोगों को क्या चाहिए, गुड फूड चाहिए। और वो क्यों चाहिए, तो समझिए यहाँ पे गुड फूड कहने का सेंस क्या है। Good food, good food means क्या, तो गुड फूड मीन्स वैसा फूड जिससे हम लोग को न्यूट्रिएंट्स मिले। Nutrients, nutrients like vitamins, proteins, carbohydrate, fat, fat etcetera. मतलब वैसा स, स, सारा न्यूट्रिएंट्स मिले जो हम लोगों के शरीर के लिए अच्छा हो।
Good food provides us energy. जो गुड फूड होता है वो हम लोग को ऊर्जा देता है। Good food help in growth and repair of body parts. जो गुड फूड होता है, जो बढ़िया भोजन होता है, वो हम लोगों को बढ़ने में तथा हम लोग का बॉडी पार्ट को मरम्मत करने में काफ़ी मदद करता है। Good food regulates growth and the normal functioning of body. जो हम लोग गुड फूड जो होता है वो हम लोगों का जो ग्रोथ होता है, जो विकास होता है, उसको रेगुलेट करता है रेगुलरली रेगुलरली उसको क्या करता है, मेंटेन करके रखता है। और जो हम लोग का बॉडी का जो नॉर्मल फंक्शनिंग होता है, जैसे taking of food, digestion, egestion, ये सबको मेंटेन करके रखता है। Good food protects the body against disease. जो गुड फूड होता है वो हम लोगों को बीमारी से बचाता है, हम लोग का शरीर को बीमारी से बचाता है। अब देखिए इस चैप्टर को हम लोग चार पॉइंट में पढ़ेंगे। सबसे पहला पॉइंट पढ़ेंगे हम लोग sources of food for human beings. मनुष्यों के लिए फूड का सोर्स क्या क्या है, फूड कहाँ से मिलता है। फिर सेकेंड पॉइंट में हम लोग पढ़ेंगे sources of food for animals. Animals का जो फूड है उसका स्रोत क्या है, एनिमल्स को फूड कहाँ कहाँ से मिलता है। थर्ड नंबर पॉइंट जो पढ़ेंगे इस चैप्टर में वो पढ़ेंगे daily energy requirement of the body and the basal metabolic rate rate. हमारे शरीर को जो डेली एनर्जी चाहिए उसका आवश्यकता क्या होता है और बेसल मेटल मेटाबॉलिक रेट, इसका शॉर्ट फॉर्म हम लोग बी एम आर भी बोलते हैं, B M R. Next point जो हम लोग पढ़ेंगे मेंटेनेंस ऑफ फूड क्वालिटी। जो फूड क्वालिटी है उसका मेंटेनेंस हम लोग कैसे कर पाएंगे ताकि उसका जो क्वालिटी है फूड का उसको हम लोग मेंटेन कर सके और हम लोगों को सही मात्रा में न्यूट्रिएंट्स मिले। तो आइए देखते हैं first point, sources of food for human being. Plants and animals are the main sources of food for people. जो प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं वो उस वो मनुष्यों के लिए, लोगों के लिए एक बहुत बड़ा भोजन का स्रोत है, बहुत मुख्य भोजन का स्रोत है। Also plants are called primary source of food. Plants को हम लोग किस नाम से जानते हैं? Primary source of food. अब समझिए प्लांट्स को प्राइमरी सोर्स ऑफ फूड क्यों कहते हैं? तो प्लांट्स को प्राइमरी सोर्स ऑफ फूड इसलिए कहा जाता है क्योंकि प्लांट्स पे क्या है, ह्यूमन बींग्स भी डिपेंडेंट है, अर्थात मनुष्य भी डिपेंडेंट है और एनिमल्स भी डिपेंडेंट है। और एनिमल्स भी, हर्बीवोरस एनिमल्स भी किस पे डिपेंडेंट होते हैं? प्लांट्स पे डिपेंडेंट होते हैं। तो कहीं ना कहीं जो हम लोग ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है, सबसे मेन Source of food जो है वो प्लांट है। और हम लोग के लिए देखिए, हम लोग के लिए जो Source of food क्या है, प्लांट से भी हम लोग अपना फूड लेते हैं और एनिमल से भी फूड लेते हैं। तो इसीलिए प्लांट्स को प्राइमरी Source of food कहा जाता है। सीरियल क्रॉप्स, सीरियल क्रॉप्स अर्थात जिससे हम लोग को अनाज मिलता है, है ना, वैसा फसल। तो क्रॉप क्या होता है, क्रॉप समझते हैं हम। तो क्रॉप एक ही तरह का बहुत सारा पौधा जो एक बड़े पैमाने पर एक बड़ा फील्ड में लगाया गया हो। फिर से समझते हैं, सेम तरह का पौधा बहुत ही बड़े पैमाने पर एक फील्ड में जो लगाया जाता है उसी को हम लोग क्रॉप के नाम से जानते हैं। Cereal crops gives us more food than any other source. जो सीरियल क्रॉप्स होते हैं जिससे हम लोग को अनाज मिलता है, उस क्रॉप से क्या होता है, हम लोग को ज़्यादा भोजन मिलता है, किसी भी सोर्स से ज़्यादा भोजन मिलता है। Throughout human history they have been the most important of all types of food. बोल रहा है ह्यूमन हिस्ट्री का जो मनुष्य के इतिहास में सबसे इम्पोर्टेंट जो फूड का सोर्स रहा है, जो टाइप रहा है, वो सबसे इम्पोर्टेंट टाइप जो रहा है वो सीरियल क्रॉप रहा है। Some cereal crops such as rice and maize are retained in their natural form. बोल रहा है कुछ सीरियल जैसे कि राइस हो गया, चावल और मकई, ये अपने प्राकृतिक रूप में खाया जाता है। Others such as wheat and rye, इसके अलावा जो वेट होता है, गेहूं होता है, राई होता है और ग्राउंड इनटू फ्लोर, क्या होता है, वेट गेहूं और राई जो होता है उसको हम लोग आटा बनाते हैं। बिफोर बीइंग बेक्ड और कुक्ड, आटा और जो राई होता है उसको बनाने के पहले, उसको पकाने के पहले हम लोग क्या करते हैं, आटा के फॉर्म में लाते हैं, उसके बाद फिर उसको बनाते हैं। नेक्स्ट जो है प्लांट के कैटेगरी में वो है रो रूट क्रॉप। तो समझते हैं रूट क्रॉप क्या होता है। Root crops include many vegetables and a few sweet plants. Root crops क्या होता है, तो रूट क्रॉप्स क्रॉप्स जो होता है वो बहुत सारा वेजिटेबल और स्वीट प्लांट्स को अपने में शामिल करता है। Root crops Are good to eat as they contain large amount of starch and energy giving substance. Root crops अर्थात जड़ फसल, है ना। रूट, रूट मीन्स जड़ और जड़ फसल। तो जड़ फसल जो होता है, रूट क्रॉप जो होता है, वो खाने में हम लोग को बहुत ही बढ़िया लगता है। वो किस लिए लगता है खाने में बहुत बढ़िया? तो क्योंकि रूट क्रॉप्स में बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या मिलता है? स्टार्च मिलता है। और स्टार्च क्या है? एनर्जी गिविंग सब्सटेंस है। और ये स्टार्च हम लोग को क्या देता है? एक मीठापन देता है हम लोग के भोजन में। The common root vegetables are yam, cassava, sweets, turnips, carrots, parsnips, radishes and beetroots. इसमें से जो रूट क्रॉप्स का जो एग्जाम्पल है वो क्या क्या हो जाएगा? रेडिश, टर्निप और radish, turnip and beetroot. Turnip को ही हम लोग बीटरूट कह सकते हैं, turnip and beetroot. Next, stem crops. Stem means होता है तना, है ना। Stems provide the means for the transportation of water, minerals and food. Stem जो होता है वो प्लांट में, स्टेम जो होता है वो प्लांट में एक साधन की तरह काम करता है, एक एजेंट की तरह काम करता है, जो क्या करता है, वाटर को, मिनरल्स को और फूड को पूरे प्लांट में सप्लाई करता है, ट्रांसपोर्ट करता है। At the same time stems of some plants are modified to fulfil our food requirement. और उसी समय क्या होता है कि कुछ जो, कुछ प्लांट्स के जो स्टीम होते हैं वो मॉडिफाई होकर के हमारा जो फूड रिक्वायरमेंट है, जो हमारे भोजन की आवश्यकता है, उसको फुलफिल करता है। और इसका कुछ एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? पोटैटो हो जाएगा, जिंजर हो जाएगा, टर्मेरिक हो जाएगा, हल्दी, पोटैटो आलू, जिंजर हल्दी और टर्मेरिक, सॉरी जिंजर अदरक, टर्मेरिक हल्दी और एलिफेंट्स फूड, जिसको हम लोग एलिफेंट्स को फूड, ऑनियन प्याज, गार्लिक लहसुन और शुगर केन गन्ना, ये सब क्या है, स्टीम क्रॉप्स के एग्जाम्पल हैं। अब आते हैं लीव्स में। Leaves are the main organs of respiration and produce food for the plant. Leaves जो होता है वो प्लांट का, प्लांट के लिए क्या होता है, फूड फैक्ट्री होता है। प्लांट के लिए क्या होता है, फूड फैक्ट्री होता है, फूड को प्रोड्यूस करता है और प्लांट को रिस्पायरेशन करने में, श्वास लेने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। But we get food from the leaves, लेकिन हम लोग जो फूड होता है वो लीफ से भी ले सकते हैं, जैसे कि स्पिनच से, पालक, मेथी, पत्ता गोभी जिसको बंद गोभी भी कहा जाता है, है ना, उससे हम लोग क्या करते हैं, उस पार्ट को भी, प्लांट्स का लीव्स पार्ट को भी खाते हैं। नेक्स्ट है flowers. Flowers are the structures that contain the reproductive organs of the plant. Flowers क्या होता है, वैसा स्ट्रक्चर होता है जिसमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन मीन्स वैसा ऑर्गन जो कि हेल्पफुल होता है रिप्रोडक्शन में। रिप्रोडक्शन में रिप्रोडक्शन अर्थात एक ऐसा प्रोसेस जिसमें जो ऑर्गेनिज्म होता है वो अपने जैसा यंगेस्ट को जन्म देता है, अपने जैसा शिशु को जन्म देता है। तो वो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो पाया जाता है वो कहाँ मिलता है, फ्लावर में मिलता है। Some of them provide us direct food. कुछ फ्लावर जो होते हैं वो हम लोग को डायरेक्टली फूड प्रोवाइड करते हैं। इसमें से क्या क्या है, कॉलीफ्लावर, फूलगोभी, कचनार, सेमल etcetera. Petals of rose are also used as food. जो रोज़ है, गुलाब है, उसकी कुछ पंखुड़ियाँ भी हम लोगों के भोजन के रूप में प्रयोग में लाई जाती है। नेक्स्ट है fruits. Fruits provide a sweet and juicy food. जो फ्रूट्स होता है वो हम लोगों को जूसी मीन्स रसीला और मीठा भोजन देता है। फ्रूट्स में भी ड्राई और फ्लेसी। फ्रूट्स क्या हो सकता है, सूखा भी हो सकता है और पानी भी, पानी वाला भी हो सकता है। Dry fruits include acorns, hazelnuts and pea pods. Dry fruits क्या क्या होगा, एकॉर्न्स, हेजलनट्स और pea pods. Fleshy fruit include grapes. Fleshy fruit जिसमें पानी की मात्रा ज़्यादा, उसमें क्या होगा, ग्रेप हो जाएगा, अंगूर, टोमेटो, टमाटर, बेरी, पलम और peaches. Apples, pears, mangoes, guavas, bananas are some of the popular fruit eaten as food almost throughout the world. बोला पूरी दुनिया में apple, pear, mango, guava, banana ये सब पूरी दुनिया में क्या है, फेमस है और उसको खाना के रूप में हम लोग लाते हैं। नेक्स्ट है प्लांटेशन एग्रीकल्चर। जो नेक्स्ट टॉपिक है क्या है, plantation agriculture. Plantation agriculture is carried over purely for food purpose. जो प्लांटेशन एग्रीकल्चर है मीन्स ये इसको हम लोग खेती, सिंपली में खेती भी समझ सकते हैं। तो जो प्लांटेशन एग्रीकल्चर है, पौधों का जो खेती लग, लगाते हैं हम लोग, वो प्योरली किस पे डिपेंडेंट होता है? फूड के फूड के पर्पस से होता है, ताकि हम लोग को फूड मिल सके, खाना मिल सके। The crops under plantation agriculture include tea, coffee, oranges, coconuts etc. और इस तरह प्लांटेशन एग्रीकल्चर में क्या होता है, इसमें आता है टी, चाय, कॉफ़ी, ऑरेंज, कोकोनट और बहुत सारा चीज़। नेक्स्ट एनिमल्स। एनिमल्स के बारे में समझते हैं। एनिमल्स क्या होता है? Animals products are the main are the other main sources of food. Animal products जो होता है वो हम लोग के भोजन के लिए मेन सोर्स होता है। वो भी क्या है, प्लांट्स के बाद दूसरा मेन सोर्स क्या है, एनिमल्स। हम लोग एनिमल्स से भी फूड लेते हैं। This products have a wide range as detailed below. ये सब जो प्रोडक्ट है उसका रेंज बहुत बड़ा होता है, ठीक, और जो कि इस प्रकार का है। लाइव स्टॉक, सबसे पहला livestock. Animals like cow and buffalo are most important livestock in India. बोल रहा है काव और बिफलो जैसे कुछ जानवर, ये सब जो है वो लाइव स्टॉक के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। They primarily provide us milk which is a perfect natural diet. ये जो होता है प्राथमिकी रूप से हम लोगों को क्या देता है, दूध देता है, जो कि हम लोगों को क्या देता है, एक नेचुरल डाइट प्रोवाइड करता है। नेचुरल डाइट क्या होता है, डाइट, नेचुरल डाइट मीन्स वैसा फूड जिसमें हम लोग को सभी तरह का न्यूट्रिएंट्स मिल जाता है। नेक्स्ट है sheep and goat. Sheep and goats provide us meat, milk and wool. Sheep और गोट जो होता है उससे हम लोगों को क्या मिलता है, मीट भी मिलता है, मिल्क भी मिलता है और वूल भी मिलता है। Goats are commonly known as poor man's cow. और गोट को हम लोग किस नाम से जानते हैं, पुअर मैंस काउ के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है पोल्ट्री। पोल्ट्री क्या होता है, the term poultry refers to the bird. Poultry किसके लिए कहा गया है, तो बर्ड के लिए, जैसे कि चिकन, हैन, डक्स के लिए, geese, swans, pigeons, quail, pheasants.
टर्कीज, ये सब के लिए, ये सब का पालन पोषण को ये हम लोग क्या कहते हैं? Poultry. Poultry farming deals with rearing these birds for eggs and meat. Poultry farming में हम लोग क्या करते हैं कि बर्ड्स का अंडा और मांस के लिए हम लोग उसको पालते हैं। Poultry products like eggs are a rich source of animal protein. Poultry products जैसे कि अंडा जो होता है वो एनिमल, एनिमल से प्राप्त जो प्रोटीन होता है, एनिमल से प्राप्त सोर्स में हम लोग को बहुत ज़्यादा प्रोटीन मिलता है। दैट मीन्स एग जो है उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, प्रोटीन पाया जाता है। And a right kind of fat for good health. और इसमें क्या होता है, प्रोटीन के अलावा फैट का भी एक अच्छा काइंड होता है जो कि हम लोग के गुड हेल्थ के लिए क्या होता है, अच्छा होता है। नेक्स्ट है fishery. Fishery from pre historic times fish have been used as protein rich diet for human beings. बोल रहा है प्राचीन कालीन से ही क्या हो रहा है, जो ह्यूमन बीइंग है, जो मनुष्य है, वो अपने खाने में प्रो, किसका यूज़ कर रहे हैं, प्रोटीन फिश का यूज़ कर रहे हैं, ताकि उन, हम उन लोगों के क्या मिल सके, प्रोटीन मिल सके। Particularly those living in coastal areas. और ये जो प्रोटीन रिच डाइट जो फिश से हम लोगों को क्या मिलता है, प्रोटीन मिलता है। और इसका यूज़ ज़्यादातर कौन करते थे, तो जो समुद्र के इलाके में रहते थे। They are highly nutritious and easily digestible. Fish क्या होता है, बहुत ही हाईली न्यूट्रियस है, इससे हम लोग को बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स मिलता है और बहुत ही आसानी से पच जाता है। Shark liver oil and cod liver oil are natural sources of vitamin A and D. Shark liver oil और कॉड लिवर ऑयल जो होता है वो विटामिन और विटामिन डी का बहुत बड़ा सोर्स है। नेक्स्ट पॉइंट जो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे वो है 1.2। आइए देखते हैं। That is source of food for animals. Animals के फूड का जो स्रोत है वो क्या क्या है। We know that plant make their own food but animals can't make their own food. हम लोग यह जानते हैं कि जो प्लांट्स होते हैं वो अपना खाना खुद बना सकते हैं, और किस प्रोसेस से बनाते हैं तो फोटोसिंथेसिस। आगे क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, आगे सीनियर क्लास में जब जाएंगे तब हम लोग पढ़ेंगे कि प्लांट्स जो होते हैं वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा क्या बनाते हैं, अपना खाना बनाते हैं।
लेकिन जो एनिमल्स होते हैं वो अपना खाना खुद बना नहीं सकते। एनिमल्स किस पे डिपेंडेंट होते हैं? वो भी प्लांट्स पे डिपेंडेंट होते हैं। इसीलिए प्लांट्स को क्या कहा गया? Primary source of food. Animals eat plants और अदर एनिमल्स। प्लांट जो एनिमल्स होता है वो प्लांट को भी खा सकता है, खाता है और दूसरे जानवरों को भी खाता है। On the basis what the animals eat they have been divided into the following categories. इस आधार पर कि एनिमल्स क्या खाते हैं, सिर्फ प्लांट्स खाते हैं या एनिमल्स खाते हैं या फिर दोनों खाते हैं, इस आधार पर क्या किया गया, इस एनिमल्स को तीन कैटेगरी में बांट दिया गया। आइए देखते हैं कौन-कौन ये कैटेगरी है। तो सबसे पहला कैटेगरी हर्बीवोरस। हर्बी, हर्बी इसको याद रखेंगे, हर्बीवोरस दैट मीन्स हरा भरा। हर्बी को बना देंगे हरा भरा, लिख देते हैं हर्बी को बना देंगे हरा भरा। तो हरा भरा जो खाता है दैट मीन्स जो घास खाता है, जो प्लांट पार्ट्स खाता है, उसी को क्या बोलेंगे? Herbivorous. Herbivorous. Herbivorous are animals who depend on food, on food for their, on plant material. Herbivorous क्या होता है? तो हर्बीवोरस ऐसा एनिमल्स होता है जो कि अपना खाना के लिए प्लांट मटेरियल पे डिपेंड होता है, पौधे पर डिपेंड होता है, आश्रित होता है। Herbivorous mainly include the grazing and browsing animals such as rabbits, deer, antelopes and cattles. Herbivorous में क्या क्या होता है? ग्रेजिंग, घास का चर जाना, है ना, और क्या होता है, और क्या होता है, ब्राउजिंग एनिमल्स, एनिमल्स को, अ, पकड़ना, है ना, छोटे छोटे एनिमल्स को पकड़ना, जो, अ, सॉरी, ब्राउजिंग एनिमल्स मीन्स क्या कि जानवरों को खिलाना, है ना। तो हम लोग घरों में जानवर भी पालते हैं, जैसे रैबिट हो गया, काव हो गया, ब्लॉक हो गया, है ना। तो इस तरह का एनिमल्स हम लोग घर में पालते हैं और इसको हम लोग या तो खेतों में छोड़ देते हैं या फिर उसको हम लोग खुद से उसको अपना घर का खाना खिलाते हैं। ठीक, नेक्स्ट है carnivorous. Carnivorous are animals That eat flesh, eat the flesh of other animals. Carnivorous क्या होता है? ऐसा एनिमल्स होता है जो कि दूसरे जानवरों का मांस को खाता है, फ्लेश को खाता है। Carnivorous include wolves, dogs, the cat family, bear, mongoose, hyenas, seals and walrus are sea living carnivorous. बोल रहा है इसमें क्या क्या होता है, तो वुल्फ्स होता है, लायन हो सकता है, डॉग्स, डॉग्स को जनरली हम लोग ऑमनीवोरस में रखते हैं जो कि आगे पढ़ेंगे। कैट को भी हम लोग ऑमनीवोरस में रख सकते हैं जो कि हम लोग आगे पढ़ेंगे। और क्या क्या हो सकता है इसमें, बियर्स हो सकता है, भालू हो सकता है, मंगूज, नेवला हो सकता है, हाइनाज हो सकता है, है ना। और सील्स और वालरस जो होता है वो सी लिविंग मीन्स समुद्र में रहने वाला कार्निवोरस होता है, जो कि अपना खाना दूसरे जानवरों से को मारकर उससे उसका मांस खाकर के अपना पेट भरता है, उसी को क्या कहेंगे, कार्निवोरस। नेक्स्ट है omnivorous. Omnivorous, omnivorous are animals that eat both plant and animal as their food. क्या होगा, ऑमनीवोरस जो होता है वो ऐसा एनिमल्स होता है जो कि दोनों चीज़ खाता है, प्लांट्स को भी और एनिमल को भी। Man and animals like badgers, bears and rats are omnivorous. और क्या होता है, मैन जो आदमी मनुष्य होता है और बहुत सारे एनिमल जैसे कि badgers, bears, rats, dogs, cats, ये सब जो होता है वो ऑमनीवोरस के कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट है scavenger. Scavenger, scavengers are the creature that eat dead animals और animal waste such as dung. बोला स्कैवेंजर्स ऐसा क्रिएचर होता है, ऐसा जीव प्राणी होता है जो कि डेड एनिमल्स को खाता है, मरा हुआ जानवर को खाता है, या फिर एनिमल वेस्ट को खाता है जैसे कि गोबर को खाता है। Most of the, most of the useful scavenger are insects, specially beetles and flies, vultures, crows, jackal and hyenas. इसमें से क्या हो जाएगा, जो यूजफुल स्कैवेंजर्स हैं उसमें इंसेक्ट्स आ जाएंगे, बीटल्स आ जाएंगे, फ्लाइज मक्खियाँ, वल्चर्स गिद्ध, क्रॉस कौवा, जैकल्स, तो ये हाइनास, ये सब चीज़ आ जाएंगे। स्कैवेंजर को हम लोग क्या कर सकते हैं, क्लीनिंग एजेंट भी कहते हैं।
क्लीनिंग एजेंट मीन्स वैसा ऑर्गेनिज्म जो कि इन्वायरमेंट को क्लीन रखता है। अब देखिए कहीं पे अगर जानवर मर गया है और उसको खाने वाला अगर कोई ना रहे, कोई भी उसको ना खाए, तो वो क्या होगा, जो मरा हुआ जानवर होगा या मरा हुआ कोई भी बॉडी होगा उसमें क्या हो जाएगा, कीड़ा लग जाएगा। और जब कीड़ा लग जाएगा तो उससे बहुत क्या आएगा, बैड स्मेल आएगा। क्या आएगा, बैड स्मेल। अब जब ये स्कैवेंजर होंगे तो ये क्या करेंगे, ये सब चीज़ को खा लेंगे और इन्वायरमेंट को क्लीन कर देंगे। इससे क्या होगा, बैड स्मेल आना बंद हो जाएगा। इसीलिए क्या कहा गया, स्कैवेंजर को क्लीनिंग एजेंट। याद रखना है, very very important, scavengers are called cleaning agents. Okay, next जो हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे पार्ट टू वीडियो में वो है daily energy requirement of the body and the basal metabolic rate. तो अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। और पार्ट टू वीडियो बहुत ही जल्दी अपलोड होगा तो उसे भी देखें। Thank you.